समाजवाद, हमारे देश में समाजवाद कहा है? हमारे देश में तो अफसरवाद है, जाजपादवाद है, कुरसीवाद है अरे समाजवाद तो तब आएगा जब आप अपने वोट की ताकत महसूस करेंगे ये जो वोट है ना ये कागस का ठुकड़ा नहीं है कि डबे में डालार चल दिये ये वोट तुमारे परिवार तुमारे देश उसकी उनती की परची है ये तो दो धारी तलवार है जो दोने तरफ से काटती है ठीक जगा पड़े तो देश खुशाल और गलत जगा पड़े तो देश का सत्यानाश अरे भाईयो हम तो आप से एक सवाल पूछते है जब आप अपनी बेहन या बिटिया की शादी तै करते है तो पहले अच्छा लड़का डूलते है अच्छा खांदान देखते है उसके गुन और अब गुन देखते है तब जाकर कन्या की शादी करते है वोट भी तो तुमारी बेहन और बिटिया है ना उसको किसी को भी उठा कर दे देते हो अरे भाई ये वोट तो भरो से मन्द और इमानदार को देना चाहिए मगर आप लोग क्या करते है बेशते हैं आपना वोट वोट का ब्लैक मार्किट करते है जिसने ज़ादा पैसे दी उसे दे दिया वोट तो ऐसे बाटते हो जैसे वोट सड़क पर मिलता है कभी किसी दोस्ष को दे दिया कभी अपनी जाथ वाले को दे दिया और कभी बेश दिया अरे हम तो कहते हैं 222 बेशता है वो भी बहिमान है जो वोट खरिदता है वो भी वहिमान है तो फिर किस मूँ से हमें वहिमान कहते हो हाँ अरे अगर वहिमान लोग सरकार बनाएंगे तो सरकार तो वहिमान बनेगी ही तो फिर चिलाते काई को कि डाउन डाउन मुर्दाबाद जिस दिन तुम वोट खरीदने वालों को अपनी चौकट से तक्का मार कर बाहर निकाल दोगे उस दिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अब देखो हमारे इन उपमक मंतरियों को इन बहिमानों को किसने बेजा ये आपी कि रोगों कि बेजे हुए है न अब ये बहिमानी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आज से पांस साल बाग जब इनको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा तो ये पैसा कहा से लाएंगे अरे यहीं से तो लाएंगे न अरे बोलिये बोलिये आप कहते कि हमने रिश्वत ली है बैमाणी की है औरे हम कहते है हमने रिश्मत खाई है कोई कहता है 12 करोड कोई कहता है 15 करोड कोई 16 आप जानते हमने कितना कंडा है हां 62 कुरट 62 62 साट और दो अगर 6 मेने में हमने 62 करोर रुपया कमाया है तो हमसे पहले इतने लोगों ने इतने सालों में कितने करोर कमाये होंगे है इसाब लगा सकते हैं अगर जब आप हमारा इसाब नहीं लगा सके तो उन लोगों का इसाब कैसे लगा सकते हैं अरे हम तो कहते हैं उन लोगों से इसाब मांगो, हम तुम्हारे साथ हैं, हम भी मिलकर इसाब मांगेंगे, क्यों, क्योंकि अब, क्योंकि अब हमें पता चल चुका है, कि ये रुपया, ये पैसा कमाने का तरीका कौन से रास्ते से होता है, बैमानी का पैसा किस रास्ते से कमा अब हमें पता चल चुका है आप लोग कहते हैं आप बाइमान हैं हाँ आप क्या कहते हैं कोई कहता है इमानदारी के प्रगंबर हैं मगर हम क्या है हम बाइमान है हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, लेकिन ये नहीं बोलेंगे सुन लिए आप लोगों ने, क्योंकि हम इनका कच्छा चिथा जानते हैं न, इनका बांड आप खोड़ सकते हैं इसलिए तो हम इन बैमानों के मुख्या बन गए पर हमारी भैमानी की कमाई गई कहां? क्या हम निकल गए? अरे हराम का पर्चा, कि उन इमांदार लोगों की जैजैकार करो । उन्ही को वोट दो, उन्ही की सरकार बनाओ और लोगतंपर के हाथ मजबूत करो पर वो इमानदार लोग, भीक का प्याला लेकर वोट मांगने के लिए तुम्हारे दरवज्जे पर नहीं आएंगे अरे तुम्हें जाना पड़ेगा उनके दरवज्जे पर अपना वोट लेकर और उनसे बिनती करनी पड़ेगी कि हमारा वोट सुईकार करो वो देखिए, आपके सामने बाल मुकुन त्रिपाठी खड़े आदी जवाने का लियान है आप लोगों में यही तो खाराबी है, कोई बड़ी बड़ी बाते करे, मीटी मीटी अच्छी अच्छी बाते करे आप धना धन तालिया बजाना शुरू कर देते हैं, सुनकर खुश हो जाते हैं यह तालिय बजाना बंद करो, यह तालिय बजाने का वकत नहीं है अरे, आपके इस सीधे पन का तो लोग पाइदा उठाते हैं पहले हमसे पूछो ए राम अव्तार, ए राम अव्तार, वो 62 करोर रुपया कहा है वो 62 करोर हम बैंक में रखा है, और यह रही उस बैंक के मलौकरों की जाबियां 62 करोर बैंक में है, अब को कि हम बहिमान है, दिश्वत खोर है, दुखे बाइज है, बोलो अगर लोगों को कुर्शी पर बिटाने का हक आप लोगों के पास है, तो उनको कुर्शी से घसीट कर नीचे फैकने का हक भी, ताकत भी आप लोगों के पास होनी चाहिए